Hello guys, welcome back to GYANSTHALI classes. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए गाइस, आज की क्लास को स्टार्ट करेंगे। आज आपका न्यू टॉपिक जो है आज हम स्टार्ट करने वाले हैं, न्यू कॉन्सेप्ट आपका आज स्टार्ट होगा, जो है आपका बुद्धि, इंटेलिजेंस। यहाँ से आपके इस बार भी सी टेट में दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिले थे और ये आपका एक ऐसा टॉपिक है जो आपको हर एग्जाम में देखने को मिलेगा, चाहे सी टेट हो, यूपी टेट हो, कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, टीचिंग के एग्जाम में K V S, N V S, D triple S B, उन सभी में यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और आप टीचर बनने जा रहे हो तो ये सारी चीज़ें आपको आनी भी चाहिए, क्योंकि ये जो है आपको अगर पता है इंटेलिजेंस का कॉन्सेप्ट तो आप एज ए टीचर बहुत अच्छे से अपनी ड्यूटी निभाओगे, बहुत अच्छे से जो है आप टीचर की भूमिका निभाने वाले। तो अगर हम बात करें आपका यहाँ पर बुद्धि, बुद्धि मतलब आपका इंटेलिजेंस, ये होता क्या है? अगर हम सबसे पहले बात करें ये होता क्या है, तो क्या होता है आपका इंटेलिजेंस। अगर हम इसके अर्थ की बात करते हैं तो इसमें आपको सबसे पहला देखने को मिलेगा, इसका मतलब ही क्या होता है, इसका अर्थ की अगर बात करेंगे तो इसका मतलब क्या है, समझना, अंडरस्टैंड करना, ठीक है। ये आपका बेसिक सा मीनिंग है, ठीक है। इंटेलिजेंस मतलब आपका समझना, ठीक है। और आपकी क्लास का एक बार मैं आपको टाइमिंग बता देती हूँ, एट पी एम पर आपकी क्लासेस होती है। दूसरा आपका पंद्रह अक्टूबर तक जो है आपका एक बम्पर ऑफर चल रहा है, जिसमें अगर आप पेपर वन का कोर्स परचेज करते हो तो पेपर टू जो है आपको फ्री में मिलने वाला है, तो ज़रूर ज्वाइन कर ले। ये आपका पंद्रह अक्टूबर तक ही रहेगा, ठीक है। और कोर्स की फ़ीस आपकी कुल नौ सौ निन्यानवे रुपये मात्र है। आपको नोट्स वगैरह हर एक पॉइंट जो है आपको यहाँ पर शेयर किया जाएगा, फाइल्स सभी आपको मिलने वाली है। आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, GYANSTHALI करके आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, तो वहाँ पर ये सारी अपडेट आपको मिल जाएगी। तो चलिए अब हम आप बात करेंगे आपकी आज की क्लास इंटेलिजेंस, जिसका मीनिंग क्या होता है, अर्थ क्या होता है इसका, समझना। क्या समझोगे आप? बुद्धि। बुद्धि अगर आपके अंदर मतलब मान लीजिए इंटेलिजेंस नहीं है, बुद्धि नहीं है, आईक्यू नहीं है, तो आप कुछ भी कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ पाओगे, कुछ भी चीज़ें नहीं समझ पाओगे। जैसे आज की क्लास हो रही है तो आपको ये समझने के लिए क्या चाहिए, आपके बुद्धि चाहिए, इंटेलिजेंस चाहिए, वो ही आपका क्या हो जाता है, बुद्धि, ठीक है। सिंपल सा आपको याद रखना है। अगर हम बात करें बुद्धि कहाँ से आपको मिलती है, बुद्धि आपको कहाँ से मिलती है, तो बुद्धि कहाँ से मिलेगी आपकी, ये हेरिडिटी से मिलती है। जो हमने आपका हेरिडिटी और आपका पर्यावरण, इन्वायरमेंट का कॉन्सेप्ट पढ़ा था, तो हमने ये सारी चीज़ें डिस्कस की थी। यह कहाँ से मिलती है आपका, अनुवांशिकता, ठीक है, अनुवांशिकता से मिलने वाला तत्व, मिलने वाला तत्व, ठीक है, कहाँ से मिलता है, अनुवांशिकता से। अगर हम बात करें आपका यहाँ पर बुद्धि क्या है, आपने तो देख लिया अनुवांशिकता से मिलता है, लेकिन बुद्धि आपका है क्या। बुद्धि में अगर हम बात करें, बुद्धि जो है आपका पर्यावरण के साथ।
समायोजन है, पर्यावरण के साथ जो है समायोजन है किस चीज़ का, हेरिडिटी का, ठीक है। हेरिडिटी से जो आपने बुद्धि लब्धि जो आपका आईक्यू आया उसका समायोजन पर्यावरण में जितने अच्छे से करोगे, जितना आपका सीखने की क्षमता उन सभी को कंप्लीट करोगे तो आपका बुद्धि इंटेलिजेंस जो है आपका विकसित होगा और अच्छी दिशा में चलेगा। तो अगर हम आपका बेसिक सा मीनिंग की बात करें, इंटेलिजेंस जो है आपका लेटिन भाषा से, ये भी कई बार पूछ लिया जाता है कौन सी भाषा से, लेटिन भाषा से लिया गया शब्द है, ठीक है। इंटेलिजेंसिया, इंटेलिजेंसिया या फिर आपका इंटेलिजेनियर से बना हुआ शब्द है, कुछ ही कह सकते हो। तो इसका अर्थ क्या है, टू अंडरस्टैंड मतलब समझना। क्या है इसका अर्थ, टू इंटेलिजेंस मतलब समझना। इसका सामान्यतः ज्ञान के साथ अर्थ होता है, क्या, ज्ञान, नॉलेज, ठीक है, ठीक है, नॉलेज की बात करता है ये आपका। आगे बात करेंगे, लिया जाता था पहले, लेकिन आज के समय में क्या किया जाता है, सिर्फ ज्ञान न प्राप्त होकर बुद्धि नहीं है। मतलब पहले क्या आता था, सिर्फ ज्ञान है तो आपके अंदर बुद्धि है, लेकिन अब क्या, अगर आपको ज्ञान प्राप्त है लेकिन वो पूरी बुद्धि नहीं है। बुद्धि क्या है, सीखने की क्षमता है, आप कितना सीख पाते हो, ठीक है। मान लीजिए आपने दस हजार पुस्तक पढ़ी, आपको सारी चीज़ें याद है, आपको ज्ञान याद है, लेकिन आपके अंदर क्या है, सीखने की क्षमता ही नहीं है, आपने वो चीज़ें रट ली तो वो आपकी बुद्धि नहीं है। रटना बुद्धि नहीं है, ज्ञान को भरना बुद्धि नहीं है, बल्कि समझना, क्षमता सीखने की। अमूर्त चिंतन, आपने जो चीज़ें पढ़ी उसके ऊपर कितना चिंतन आप कर पा रहे हो, उसकी योग्यता, तार्किक चिंतन, तार्किक चिंतन मतलब लॉजिकल थिंकिंग का आप किस प्रकार से यूज करते हो, क्या चीज़ सही है क्या चीज़ गलत है। आगे अपने पर्यावरण के साथ एडजस्ट होना ही, ठीक है, उसमें समायोजित होना ही इंटेलिजेंस कहलाता है। समझ में आया? इंटेलिजेंस वंशानुक्रम और आपका वातावरण, इन दोनों की ही अंतःक्रिया ही बुद्धि को निर्धारित करती है। देखो तत्व तो आपका अनुवांशिकता का है, लेकिन अगर आपका पर्यावरण अच्छा नहीं होगा तो आपका इन्वायरमेंट अगर अच्छा नहीं है तो बुद्धि जो है आपकी बेहतरीन नहीं होने वाली। मान लीजिए आपका आईक्यू बहुत बेहतरीन था, ठीक है, छोटे बच्चे का एक आईक्यू है, एक बच्चा लिया उसका आईक्यू बहुत ही बेहतरीन था, लेकिन क्या हुआ, हमने इसे एक रूम में बंद कर दिया, कभी हमने इसे दीन दुनिया कुछ भी नहीं दिखाया, ठीक है, कभी हमने इसे पाठ पुस्तक कुछ भी हमने इसे नहीं दिखाया, व्यक्ति नहीं दिखाया, सिर्फ एक रूम में, तो क्या इसका बुद्धि लब्धि एक ही जैसा रहेगा? नहीं, कम हो जाएगा, कुछ ना कुछ आपको चेंज देखने को मिलेगा। तो क्या है, हमें ऐसा इन्वायरमेंट भी देना होगा जिसमें आपका बुद्धि लब्धि जो है आपका विकसित हो, बना रहे, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे। इतना पॉइंट आपको समझ में आया, नहीं आया तो फटाफट कमेंट करके बताइए, ठीक है। ये आपका बेसिक सा है, अगर आपको ये नहीं समझ में आया तो आगे की चीज़ें आपको डिफिकल्ट लगने वाली हैं, तो पूछिए फटाफट अगर आपको कुछ पूछना है इसमें से, फिर आगे चलेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगर हम बात करें आपका बुद्धि परीक्षण के जनक, ठीक है, एक बार आपके जनक वगैरह को भी डिस्कस करेंगे, लेकिन इससे पहले आपके कुछ यहाँ पर पॉइंट हम देखने वाले हैं, ठीक है। इंटेलिजेंस है क्या, व्हाट इज इंटेलिजेंस, बुद्धि है क्या।
ऐसे अभी हमने समझा, लेकिन इसके अलावा भी देखेंगे बुद्धि क्या है, कुछ की पॉइंट में देखेंगे, क्योंकि पूरी डेफिनेशन आप याद नहीं करने वाली। बुद्धि लब्धि क्या है? समायोजन है। इस प्रकार से आप समायोजन करते हो, पहला पॉइंट, ठीक है, क्या है? एडजस्ट करते हो, ठीक है, एडजस्ट करने की एबिलिटीज, एडजस्ट, ठीक है। इसके बाद क्या है आपका पक्ष क्या है? क्रियात्मक पक्ष, ठीक है, क्रियात्मक पक्ष, आप किस प्रकार से जो है चीजें करते हो, क्रिया किस प्रकार से करते हो। आगे है आपका सीखने की क्षमता, यही तो हमने पॉइंट देखे, इसी प्रकार से आपको नोट बनाने हैं। सीखने की क्षमता। आगे बात करें आपका अमूर्त चिंतन, अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, ठीक है, आप किस प्रकार से सोचते हो, ठीक है, अब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग कह दो, थिंकिंग कह दो, कुछ भी, ठीक है। ये क्या करता है, ये आपको बताता है किस प्रकार से आप डील करते हो। डील किससे करोगे? प्रॉब्लम, डील विद प्रॉब्लम्स, ठीक है, यही आपका बुद्धि है। इतना समझ में आया? चलिए आगे चलेंगे। अब आपके हम बात करने वाले हैं बुद्धि परीक्षण की, ठीक है। चलिए बुद्धि परीक्षण पे चलते हैं। अब सबसे पहले इसके जनक की बात करेंगे, ठीक है। ये आपके कुछ ऐसे कंफ्यूजन वाले पॉइंट है जो कि मैंने आपको यहाँ पर नोट डाउन करके दिया है। पीडीएफ आपको कहाँ पर मिलेगी? टेलीग्राम चैनल। टेलीग्राम चैनल का लिंक कहाँ मिलेगा? इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर चैनल के अबाउट सेक्शन में चेक करना, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे। अब आपका यहाँ पर जनक सीधा पूछा जाता है बुद्धि परीक्षण। देखो दोनों में कंफ्यूजन है, बुद्धि परीक्षण के जनक। इसके बाद जो है बुद्धि परीक्षण करने के लिए सबसे पहले अल, अल्फ्रेड बिने, बिने क्या है आपके जनक है, ठीक है। इन्होंने 2000 आपका 1905 में पहला इंटेलिजेंस टेस्ट बनाया, परीक्षण के, देखो टेस्ट, ठीक है, फादर ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट की बात करेंगे तो आपका अल्फ्रेड बिने आ जाएगा। इसी कारण इन्हें क्या कहा जाता है? फादर ऑफ इंटेलिजेंस टेस्ट, पहला की पॉइंट, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, याद रखना जनक कौन है आपके यहाँ पर बिने। आगे कंफ्यूजन वाले पॉइंट आने वाले हैं। अब बात करेंगे आपका बुद्धि लब्धि, आईक्यू की बात। ये बुद्धि परीक्षण था, इंटेलिजेंस टेस्ट। अब हम आपका आईक्यू की बात करेंगे, बुद्धि लब्धि। इसमें क्या है, इसके बाद जो है 1905 के बाद 1912 में पहली बार बुद्धि लब्धि की बात की गई। अब बात करें बुद्धि लब्धि का कॉन्सेप्ट किसने दिया, तो किसके द्वारा दिया गया? आपका ईस्टन के द्वारा, विलियम ईस्टन के द्वारा कॉन्सेप्ट दिया गया। पूछा जाए पहली बार किसने दिया, तो ईस्टन। टेस्ट किसने बनाया? आपका अल्फ्रेड बिने। आगे बात करेंगे आपका इसके बाद टर्मन ने, लुइस टर्मन ने 1916 में बुद्धि लब्धि का फॉर्मूला दिया। तीन पॉइंट आ गए, बताइए जल्दी कौन कौन से।
पहला, इंटेलिजेंस के टेस्ट के जनक कौन है? दूसरा, बुद्धि लब्धि का सबसे पहले कॉन्सेप्ट किसने दिया? इसके बाद सूत्र किसने दिया? सूत्र जो है आपका टर्मन के द्वारा दिया गया। ठीक है, बुद्धि लब्धि का फॉर्मूला फॉर्मूला एग्जाम में काफी बार पूछा जा चुका है, तो फॉर्मूला किसके द्वारा दिया गया? आपका यहाँ पर टर्मन के द्वारा दिया गया। इतना पॉइंट आया आपको समझ में? ठीक है, चलिए आगे चलेंगे। अब आपका क्या है, बुद्धि लब्धि में आपका मानसिक आयु और आपका तैथिक आयु, ठीक है, इस और आपकी वास्तविक आयु, कुछ ही बोल सकते हो, रियल एज बोल सकते हो, का एक ऐसा अनुपात है जिसे सौ से गुना करके प्राप्त किया जाता है। देखो चलो इस फॉर्मूले को समझेंगे। I Q is equal to M A, M A आपका क्या है, mental age upon C A या फिर आर ए, रियल एज, जो आपकी रियल एज है, मल्टीप्लाई हंड्रेड। ये आपका मान लीजिए किसी की मानसिक आयु है हंड्रेड, ठीक है, या फिर मान लो एक सौ साठ है, या फिर आप कुछ भी मान सकते हो अपने अकॉर्डिंग, कुछ भी ले लो, ठीक है। चलो एक सौ साठ तो कुछ ज़्यादा ही हो जाएगी, ठीक है, ज़्यादा ही आपका गिफ्टेड बच्चा हो जाएगा। तो हमने आपके एक सौ बीस मान ली। और सी ए क्या है, उसकी जो एज है, मतलब रियल एज अगर बात करें तो हमने सौ ले ली, ठीक है। सी ए क्या है आपके यहाँ पर सौ मान के चल ली, ठीक है। तो क्या बचा एक सौ बीस, एक सौ बीस पूछा जाए बच्चा कैसा है, तो बच्चा नॉर्मल, मतलब आपका ना तो गिफ्टेड है ना ही आपका लो एवरेज वाला है, क्या है आपका एवरेज आ जाएगा। क्या है बच्चा सामान्य है, ये आपसे पूछा जाता है। क्या है बच्चा सामान्य पूछ लिया जाएगा। एक सौ चालीस पे क्या है I Q, ये सारी चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जा चुकी है और इस बार भी क्वेश्चन आया था। इतना पॉइंट आया, ये फॉर्मूला याद रखो, कैसे करोगे देखो मैं इसे याद करने की आपको एक ट्रिक बताती हूँ। चलो एक बार ट्रिक चेक करेंगे, ठीक है। मैंने यहाँ पे भी ये फॉर्मूला लिखा है, आप इसे भी देख लें, ठीक है, सेम ही है। अब क्या करोगे, माँ, माँ सबसे बड़ी है, ठीक है, फिर आपका सी ए, बस माँ को याद रख लेना, माँ सी ए और मल्टीप्लाई हंड्रेड, बस माँ ऊपर होगा, ये याद रखना आपको, मानसिक आय, ठीक है, ये आपका I Q का, बस इसी में कन्फ्यूजन होता है, माँ ऊपर आएगा या फिर सी ए। समझ में आ गया? चलिए आगे बात करेंगे आपका, ठीक है, इतना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था ये। चलिए अब बात करेंगे इंटेलिजेंस होता क्या है, बुद्धि होती क्या है। टर्मन के द्वारा देख लिया आपका, स्टर्न के द्वारा आईक्यू का फॉर्मूला देख लिया, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब आप बात करेंगे आपका बुद्धि लब्धि होती क्या है, मतलब इंटेलिजेंस है क्या। ये क्या करती है, बुद्धि समस्याओं को सुलझाने में मदद करती है। क्या करेगी, कोई प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन किससे मिलेगा, बुद्धि से ही मिलेगा। किससे मिलेगा आपका, बुद्धि से ही आपको सोल्यूशन मिलने वाला है।
जिसमें व्यक्ति की जटिल समस्याएं और चुनौतियों का समाधान ढूंढ सकता है। व्यक्ति क्या कर पाएगा? जटिल समस्याएं और चुनौतियों का समाधान ढूंढ सकता है। आगे आपका बुद्धि निर्णय लेने और सोचने और कल्पना करने की क्षमता प्रदान करता है। देखो क्या है, कोई समस्या है सुलझाओगे आईक्यू से। अगर आपके अंदर संज्ञान नहीं होगा, इसे संज्ञान से भी रिलेट कर सकते हो, संज्ञान कॉग्निटिव नहीं होगा तो क्या समस्या का सोल्यूशन करोगे? इमोशनली कर सकते हो? नहीं कर सकते। क्या चाहिए? माइंड चाहिए, मस्तिष्क चाहिए, ठीक है, बुद्धि चाहिए, तभी समस्या का चुनाव करोगे, समस्या की चुनौतियों का सामना करोगे, समाधान ढूंढोगे। बुद्धि लब्धि क्या करेगा? डिसीजन मेकिंग में, थिंकिंग में और आपकी इमेजिनेशन मतलब कल्पना करने में की क्षमता प्रदान करता है। यह मानसिक प्रक्रियाओं का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। क्या है ये? आपका एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। क्या है ये? आपका एक इम्पोर्टेंट है किस चीज़ का? बुद्धि, मतलब निर्णय लेने में, सोचने में, कल्पना करने में। ये पॉइंट याद रखना है, ठीक है, पूछा जाता है सीधा। आगे आपका बुद्धि लब्धि क्या है? मल्टी डायमेंशनल, मतलब कई अलग अलग प्रकार की बुद्धि देखने को मिलती है, कई सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड है जो कि विभिन्न प्रकार की क्षमताओं का संयोजन करती है। मतलब कई अलग अलग प्रकार की आपको क्षमताएं देखने को मिलेगी, संयोजन देखने को मिलेगा। इसे जो है जटिल क्षमताओं, कॉम्प्लेक्स का एक सेट माना जाता है। मतलब इसमें चीज़ें ईजी नहीं है, ईजी तो आपके एजुकेशन में कुछ भी नहीं है, क्या है? कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, मल्टीपल है। क्या है? कॉम्प्लेक्स प्रोसेस माना जाता है। इसमें विभिन्न प्रकार की क्षमताएं हैं तो चीज़ें जटिल हो जाती है। आगे ये बुद्धि स्थायी है। अब आपकी बुद्धि स्थायी, अगर आपका आईक्यू 120 है तो 120 ही होगा, अब ऐसे नहीं उसे 170 कर सकते हो, क्योंकि क्या है ये आपकी स्टेबल है, स्थायी है, स्थिर है। इस लेकिन साथ ही साथ परिवर्तनशील भी हो सकते हैं। देखो अभी बताया मैंने 120 है, 170 नहीं कर सकते, हाँ लेकिन आप 120 का 121 तो कर सकते हो ना, तो चेंज तो कर सकते हो, मॉडिफिएबल है, मॉडिफिकेशन कर सकते हो। इसका मतलब है कि आप बुद्धि के स्तर के समय के साथ बदलाव में ला सकते हो। ये व्यक्तिगत विकास पर निर्भर है। मान लीजिए पहले चीज़ें समझ में नहीं आती थी, आपने पढ़ना अच्छे से स्टार्ट किया, चीज़ें समझ में आई तो आपका आईक्यू लेवल थोड़ा हाई हुआ। तो ये क्या आपने समय के साथ अपनी व्यक्तिगत विकास की अपने अकॉर्डिंग, ठीक है, पर्सनल डेवलपमेंट के अकॉर्डिंग जो है आपने क्या किया, चीज़ें में बदलाव किया, चेंज किया, यही आपका क्या है, बुद्धि को परिवर्तनशील बनाता है। अब क्या है, बुद्धि क्या है, अडेप्टेबल है, ठीक है, अडेप्शन, अनुकूल प्रक्रिया में मदद करती है। जैसा आपको अनुकूल मिलेगा, जैसे आपकी बुद्धि को चीज़ें मिलेगी, बुद्धि वैसे ही काम करने लगी। अगर आपको पूरा दिन ईजी टास्क मिलेंगे तो आपकी माइंड जो है ईजी को ही देखना स्टार्ट कर देगा, डिफिकल्ट मिलेंगे तो आप उसे भी करना स्टार्ट करोगे। तो व्यक्तित्व की नई परिस्थितियां परिवर्तन के बेहतर ढंग में सामंजस्य स्थापित करा जा सकता है। मतलब अनुकूलन क्या है, जैसी भी परिस्थिति दोगे, जैसे भी परिवर्तन दोगे, बुद्धि आपकी उसी के अकॉर्डिंग ढल जाएगी, अडेप्ट हो जाएगी, अनुकूलन बन जाएगी। समझ में आया इतना पॉइंट आपको? बताइए जल्दी से।
चलो आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे आपका, इतने सब पॉइंट को जो है नोट डाउन कर लो, ठीक है। आगे हम बात करेंगे बुद्धि के प्रकार। बुद्धि के अलग अलग आपको प्रकार देखने को मिलेंगे, ठीक है। बुद्धि के प्रकार हम पढ़ेंगे कल डिटेल में, ठीक है। आज हम क्या पढ़ेंगे, आज हम आपका यहाँ पर पूरी टेबल डिस्कस करेंगे, ठीक है। लेकिन एक बार समझ लेते हैं, बुद्धि के प्रकार में अलग अलग मनोवैज्ञानिक ने अलग अलग प्रकार की बुद्धि बताई है। क्या बात है कि अलग अलग प्रकार की बुद्धि बताई है। किसी ने बुद्धि बहुयामी बताई है, किसी ने बहुयामी बुद्धि की बात भी काफी हद तक स्वीकार की है, परंतु यहाँ पर क्या है, तीन प्रकार की बुद्धि भी होती है। किसके, आपका ई एल थोर्नडाइक के द्वारा। ये क्वेश्चन पेपर में आया था। ई एल थोर्नडाइक के अनुसार तीन प्रकार की बुद्धि होती है, सामाजिक, अमूर्त और मूर्त। ये तीनों बुद्धि को हम कल डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज हम क्या देखने वाले हैं, आपकी बुद्धि की टेबल को, ठीक है। ये टेबल पूछी जाती है, सीधा क्वेश्चन बनता है, ठीक है। इस टेबल को आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी टेबल, ध्यान से आपको समझनी है। चलिए स्टार्ट करते हैं, टेबल में क्या दिया हुआ है, ठीक है। इसमें क्या है आपका आईक्यू टेबल, इसे क्या कहोगे आप, आईक्यू की टेबल कह सकते हो, ठीक है। सबसे पहला क्या है इसमें, यहाँ पर क्या आयु की आईक्यू की श्रेणी है, सामान्य श्रेणी और वितरण, ठीक है। क्या कहा जाता है, देखो अगर हम बात करें आईक्यू अगर 25 से कम है, क्या है, 25 से अगर कम है आईक्यू तो उस बच्चे को क्या कहा जाता है, मूर्ख बुद्धि, मतलब आपका इडियट। इसी में इसका, इसमें क्या क्या लक्षण देखने को मिलेंगे, इसमें अत्यंत कम बुद्धि होती है, स्वतंत्र रूप से दैनिक कार्य भी नहीं कर पाता, मतलब इतनी ज़्यादा लो आपका आईक्यू होता है कि वो खुद से कुछ भी काम नहीं कर पाता, उसे पर्टिकुलर एक नर्स चाहिए, ठीक है, एक हेल्पर उसे चाहिए ही होता है अपने पर्सनल काम करने के लिए, दैनिक काम करने के लिए भी, ठीक है। उसे टॉयलेट बाथरूम के लिए भी कोई लेके ही जाएगा, वो इतना ज़्यादा आप कह सकते हो मूर्ख या इतनी लो आपके यहाँ पर बुद्धि देखने को मिलती है, ठीक है। इन बच्चे ये ये इस एज के जो बच्चे हैं ना इस लेवल में, तो ये आपके स्कूल भी नहीं जाते, ठीक है, ये भी आपके बहुत कम मिलेंगे स्कूल में आपको। इसके बाद बात करेंगे 25 से आपका उनतालीस, ठीक है, 25 से 50 के आसपास मान के चलो। इसमें क्या है, मूड, मूड, ये नाम याद रखना है, मूड कौन सी है, मूड कौन सी है, ठीक है, मूड, ठीक है, ये नाम आपको याद रखना है, हिंदी इंग्लिश दोनों में मैं आपके लिए लेके आती हूँ। इसमें क्या होता है, इसमें जो आपकी बुद्धि है वो अत्यंत सीमित, यहाँ तो बुद्धि नहीं, यहाँ तो बुद्धि बहुत ही कम है, यहाँ पर थोड़ी सीमित होगी, सामान्य कार्य और संवेदन में कठिनाई होती है, यहाँ तो कर ही नहीं पाता, यहाँ थोड़ा बहुत करेगा लेकिन उसमें उसे प्रॉब्लम होगी, यहाँ तो हो ही नहीं रहा था, यहाँ कर लेगा, ठीक है, लेकिन उसे कठिनाई देखने को मिलती है, ठीक है, डिफिकल्टी उसे होती है। चलिए आगे बात करेंगे आपका।
इसमें आपका पचास से, ठीक है, सत्तर के आसपास, ठीक है। इसमें क्या है, मूर्ख बुद्धि, ये भी आपके मूर्ख थे लेकिन इसे इडियट कहा जा रहा था, इसे आपका फेबल माइंडेड, इसे नाम याद रखना, ठीक है। इंग्लिश में नाम याद रखोगे तो ज़्यादा आपको सही रहेगा, आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। अगर हम इसे बात करें तो इसमें क्या होता है आपका, इसमें आपको सामान्य से भी, सामान्य से बहुत कम बुद्धि, मतलब जो आपका नॉर्मल बुद्धि होनी चाहिए उससे कम बुद्धि देखने को मिलती है और काफ़ी हद तक आत्मनिर्भर, मतलब दूसरों के ऊपर डिपेंड होते हैं, ठीक है। यहाँ पर तो कठिनाई होगी लेकिन यहाँ पर भी डिपेंड होंगे, डिपेंड इन तीनों में ही है, यहाँ सबसे ज़्यादा है, यहाँ थोड़े उससे कम है और यहाँ उससे भी कम है। यहाँ पर कुछ हद तक जो है कुछ चीज़ों में जो है परेशानी होगी, आत्मनिर्भर रहते हैं किसी के ऊपर। आगे है आपका सत्तर से आपका यहाँ पर उनहत्तर, ठीक है। इसमें मंद बुद्धि, ठीक है, आपका मोरोन, ठीक है। इसमें क्या होगा, सामान्य से नीचे बुद्धि, कुछ सामान्य, कुछ मानसिक कार्यों में कठिनाई। देखो ये भी बुद्धि मंद है लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें कुछ ही आपको समस्याएं देखने को मिलेगी, ऐसे नहीं है कि बच्चा कुछ भी नहीं कर पाएगा, इसमें कुछ ही आपको समस्या देखने को मिलेगी। आगे बात करेंगे आपका यहाँ पर अस्सी से नब्बे के बीच में, ये सामान्य बुद्धि के नीचे, जो सामान्य बुद्धि है ना उसके जस्ट नीचे होते हैं, इसमें सामान्य सहायता की आवश्यकता होती है, इसमें थोड़ी बहुत हेल्प होगी तो बच्चा कर लेगा, इसमें ज़्यादा की जरूरत नहीं होती। आगे आपका पूछा जाता है सामान्य बुद्धि, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये सीधा आता है नब्बे से एक सौ दस के बीच में, नब्बे से एक सौ पंद्रह के बीच में सामान्य बुद्धि होती है एवरेज। एवरेज में बच्चा मानसिक कार्य को सहज कर सकता है, मतलब आराम से वो काम कर लेते हैं, उसे प्रॉब्लम नहीं होती। हम सब में लगभग सामान्य बुद्धि ही पाई जाती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप में स्पेशल बुद्धि या फिर तेज बुद्धि नहीं होगी, हो सकती है, लेकिन आपकी ज़्यादातर सामान्य बुद्धि ही देखने को मिलती है। ये सामान्य बुद्धि से थोड़ा ऊपर होती है, ये औसत से ऊपर होती है, सामान्य बुद्धि से परे मानसिक क्षमताएं निभाते हैं, मतलब जो इनका आईक्यू लेवल होगा थोड़ा सा हाई होता है। वहीं एक सौ बीस से एक सौ उनतीस तक तेज बुद्धि, मतलब ब्राइट बुद्धि देखने को मिलती है। ये अच्छी बुद्धि मानी जाती है, जटिल समस्याओं को हल करने में सक्षम होती है, मतलब जटिल जो भी कठिनाई होती है उन्हें जो है इजीली समस्याओं को समाधान खोज लेते हैं। यहाँ पर नहीं खोज पाते इतने अच्छे से जितना ब्राइट स्टूडेंट खोज पाते हैं। आगे आपका प्रखर, प्रखर तो शार्प मतलब बहुत तेज बुद्धि वाला कहते हैं ना भाई, इसकी तो प्रखर बहुत ज़्यादा यूज होता था। ये सब एक सौ तीस से एक सौ चालीस के बीच में होती है, तो बहुत ही ज़्यादा तेज बुद्धि वाले उच्च स्तर की मानसिक क्षमताओं का प्रदर्शन करते हैं, प्रॉब्लम सोल्व जो है बहुत ही ईजी तरीके से कर लेते हैं। आगे आपका यहाँ पर एक सौ चालीस से अधिक ये है आपका प्रतिभाशाली गिफ्टेड, ये भी एग्जाम में बार बार रिपीटेड है। इसमें क्या है आपका अत्यंत अत्यधिक बुद्धि होती है और सामान्य से कई अधिक मानसिक क्षमताएं इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी। तो ये आपकी आईक्यू की टेबल थी जो कि आज हमने आपकी कंप्लीट की है, ठीक है। एक बार फटाफट रिवाइज करते हैं क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं, ठीक है। चलिए देखते हैं आज हमने क्या स्टार्ट किया, बुद्धि, ठीक है।
बुद्धि का मीनिंग समझा, ठीक है, कहाँ से लिया गया, लेटिन भाषा से लिया गया है। इन्वायरमेंट में एडजस्ट करना, समायोजन करने की बात करता है। आगे बात करेंगे आपका, ये हमने कुछ पॉइंट जाने, बुद्धि होती क्या है, एडजस्ट करना, जो इसके क्रियात्मक पक्ष है इसकी बात करता है, सीखने की क्षमता की बात करता है। आगे बात करेंगे आपका बुद्धि का परीक्षण, ठीक है, इसके जनक कौन है, देखो आपका इंटेलिजेंस टेस्ट के जनक बीने, बुद्धि लब्धि का सबसे पहले कॉन्सेप्ट दिया आपका स्टर्न ने, बुद्धि लब्धि का फॉर्मूला किसने दिया, टर्मन ने। तीनों ही चीज अलग है और बहुत ही क्लियर मैंने आपकी कर दी। फॉर्मूला क्या है, माँ अपॉन सी ए, ठीक है, मल्टीप्लाई हंड्रेड, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे, ये आपका यहाँ पर बुद्धि लब्धि की कुछ मैंने डेफिनेशन, कुछ पॉइंट आपके नोट डाउन किए, समझ में आया होगा। समस्या को सुलझाने में निर्णय लेना, सोचना आपका मानसिक क्रियाओं का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। अलग अलग आपको चीज़ें देखने को मिलती है, इसमें स्थायी परिवर्तन होता है, लेकिन स्थायी है लेकिन परिवर्तन भी इसमें देखता है, मॉडिफिकेशन आप कर सकते हो, चीज़ें अडेप्ट आप करना इसमें देखते हो, ठीक है। आगे बात करेंगे, आगे था आपका बुद्धि का प्रकार। चलिए एक बार बुद्धि का प्रकार देखते हैं। इसमें हमने थॉर्नडाइक के तीन बुद्धि के बारे में जो कि हम कल डिस्कस करेंगे, ठीक है, मूर्त, अमूर्त, सामाजिक बुद्धि। आगे आपका ये I Q, I Q को फटाफट स्क्रीनशॉट लो या फिर आपको पीडीएफ मिलेगी तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सामान्य याद रखना, ठीक है। जो आपकी बेसिक से एक बार बता देती हूँ कौन से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक जो आपकी स्टार्टिंग की ये तीन चार है ना, ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है आपका। मूर्ख मूड ये सब आपके एग्जाम में पूछी जा चुकी है, ठीक है। पचास से सत्तर के बीच में ये भी एग्जाम में आई है, ठीक है। नब्बे से ये वाली सामान्य ये तो आती है, ठीक है। प्रतिभाशाली गिफ्टेड चिल्ड्रन वाली भी काफ़ी बार पूछी जा चुकी है। तो ये आपकी हमने आईक्यू की टेबल डिस्कस की। कोई डाउट, कोई कन्फ्यूज़न या फिर कोई भी आपको अगर क्वेरीज है तो फटाफट कमेंट कीजिए और पूछ लीजिए, फिर हम आपको टाइमिंग बताते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें आपकी क्लास की टाइम की, डेली आठ बजे आपकी क्लास होती है, ठीक है, एट पी एम पे आपकी क्लास होती है और आपको पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिलती है, ठीक है। साथ ही साथ प्लेलिस्ट आपको चेक करनी है। अब ये कहोगे प्लेलिस्ट कहाँ मिलेगी, जब आप GYANSTHALI चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हो तो ये सब जो आपको क्लासेस है, इससे पहले काफ़ी क्लासेस हुई है, आपको GYANSTHALI चैनल पर आपको मिल जाएगी, ठीक है। सर्च कर लेना CTET by Ekta Nain, तो आपको ये सारी क्लासेस मिलने वाली है, ठीक है। एक बार जाकर ज़रूर चेक करना, आपको सारी क्लासेस मिल जाएगी जितनी भी आपसे पहले क्लासेस हुई है। हमने काफ़ी क्लासेस आपकी डिस्कस की है, की है, जैसे कि आपका यहाँ पर हमने किशोर अवस्था लास्ट क्लास में देखा, ठीक है, किशोर अवस्था देख चुके हैं हम आपके, ये सब हमने आपका प्रारंभिक बाल्यावस्था, ये सब हमने आपकी लास्ट क्लास में समझे थे, ठीक है। तो अगर आपने ये प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी है तो जाकर जरूर देखना, क्योंकि सीटेट का आपको यहाँ पर कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है, तो कंप्लीट है तो कंप्लीट ही तैयारी करो, ठीक है। और इस बार सीटेट आपको पास ही करना है, तो उसके लिए क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और जो प्रीवियस वीडियोज़ नहीं देखी वो भी चेक कर लेना। और आपके यहाँ पर दो सब्जेक्ट की क्लास में कराती हूँ, हिंदी भी मैं ही आपकी कराती हूँ, ठीक है। पेडागोजी भी हम उसमें डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ आपके यहाँ पर सीडीपी की, ठीक है। अब बात करेंगे इन सब के लिए आपके पीवाईक्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पीवाईक्यू मैंने काफ़ी आपके कराए हैं, तो आप जाकर प्लेलिस्ट चेक करना, ठीक है। प्लेलिस्ट आपको मिलेगी CTET by Ekta Nain करके, दोनों ही प्लेलिस्ट आपको हिंदी की अलग मिल जाएगी, इंग्लिश की आपको अलग मिल जाएगी, ठीक है। प्लेलिस्ट एक बार चेक कर लेना, आपको प्लेलिस्ट में देखोगे तो पहले पीवाईक्यू की क्लासेस और डेली जो आपके कॉन्सेप्ट की क्लासेस है सीक्वेंस वाइज आपकी अरेंज है, तो आपको बार बार ढूंढने की आवश्यकता नहीं है, सारी क्लासेस आपको ऐसे ही मिलने वाली हैं, ठीक है। कल हम आपका बाकी का बचा पोर्शन डिस्कस करेंगे, किस मनोवैज्ञानिक ने कौन सी स्टेज बताई है, ठीक है। इसमें आपके बहुकारक सिद्धांत किसने दिए हैं, आपकी बुद्धि को एक कारक किसने बताया है, ये सब क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, ठीक है। इन्हें भी अच्छे से देखेंगे। सिंगल आपकी फैक्टर किसने कहा है, सिंगल फैक्टर थ्योरीज आपकी किसने दी है, टू फैक्टर थ्योरीज किसने दी है, ये सब थ्योरी हम आपकी देखने वाले हैं, ठीक है। और आप मुझे एक होमवर्क में क्वेश्चन बताओगे आपका फॉर्मूला, ठीक है, आईक्यू का फॉर्मूला आप बताओगे मुझे, ठीक है। क्या बताना है आपको, आईक्यू का फॉर्मूला, ठीक है। साथ ही आईक्यू का फॉर्मूला और आईक्यू का फॉर्मूला दिया किसने था, ये दो क्वेश्चन जो है आपके होमवर्क में है, ठीक है। तो फटाफट कमेंट करके फास्ट बताना, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, क्लास कैसी लगी इसका फीडबैक आप नहीं देते तो कष्ट करके इसका फीडबैक दो, ठीक है। क्लास कैसी लगी आपको, ठीक है, फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलेंगे आपसे कल, तब तक अपना ध्यान रखिए और ऐसे आप चैनल के साथ बने रहिए। कोई नया हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए मिलते हैं आपसे कल सही आपके आठ बजे।